मैंने कहा ये परिवार है परिवार में अलग व्यूज होते हैं हमारा RSS वाला परिवार नहीं है जहां पे एक व्यक्ति पूरा का पूरा डिसाइड कर देता है हमारा दूसरा तरीका है मनमख कुटुम्बं प्रती कुटुम्बं लो ये रखंगा नहीं ते वाईरुद्याल विबेदाल उन्टायों मनदांटल कुड़ा उन्टाई मनदी RSS लांटी कुटुम्बं का दू अकड़ वकवेक्ति अभिप्रायानिके गावरों मंटू वकवेक हम सबकी आवाज सुनना चाहते हैं मगर मीडिया में नहीं बंद कमरों में जैसे परिवार बात करता है वैसे शिकायत है कंप्लेंट है हमारी इंटर्नल सिस्टम है उस सिस्टम में जितनी भी आपने बात बोलनी है खुल के बोलिए मगर अगर कोई मीडिया में जागे बाहर बोलता है तो वो कॉंग्रेस पार्टी को डैमिज कर रहा है वो हम एक्सेप्ट नहीं करने वाले है कल एक बहुत सक्सेस्फुल मीटिंग बहुत सक्सेस्फुल मीटिंग हुई और ये आप सब का काम है पूरी कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी शक्ति डाली और उसका रिजल्ट उसका नतीजा आपने देखा तो मैं आप सब को बहुत देना चाहता हूं इस प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी के बहार बहुत सारे युवा हैं बहुत सारे नेता हैं बहुत सारे हमारे पुराने वरकर्स हैं जो कॉंग्रेस की विचारधारा को मानते हैं समझते हैं और चाहते हैं हमें उन लोगों के लिए कॉंग्रेस पार्टी के दरवाजे खोलने चाहिए कॉंग्रेस पार्टी में आईए आप हमारी विचारधारा को मानते हो आप आओ अंदर आओ और हमारे साथ मिलकर के सियार और टी आरेस से लड़ो आपने पिछले आट साल देखे आपने तेलंगाना का जो सपना था उसको नश्ट होते हुए देखा आपके तेलंगाना की जो लूट की गई उसको देखा आपका जो पैसा आपके जेब से चाहिए आपके भविश्य को नश्ट किया गया आपने देखा आपको स्कूल, कॉलेज, युनिवर्सिटी, हस्पताल नहीं मिले और जो पैसा आपको मिलना था वो एक परिवार को मिला यह कॉंग्रेस पार्टी की जिम्हेदारी है मगर यह तेलंगाना के युवाउं के तेलंगाना के युवाँ